जय हिंद दोस्तों, जीडी की नई भर्ती आ चुकी है, फॉर्म अप्लाई भी स्टार्ट हो चुके हैं और बहुत सारे बच्चों ने फॉर्म को अप्लाई भी कर दिया है। पर बहुत सारे ऐसे बच्चे ने फॉर्म अप्लाई टाइम बहुत सारी गलतियां की, पापा का नाम गलत भर दिया है, माँ का नाम गलत भर दिया है, डेट ऑफ बर्थ गलत डाल दिया है, फोटो भैया बहुत ज्यादा पुराना अपलोड कर दिया है, सिग्नेचर उल्टा अपलोड कर दिया है, किन्हीं बच्चों ने डबल फॉर्म भर दिया है। अगर आपने फॉर्म अप्लाई टाइम कुछ भी गलती की है तो भैया आपका फॉर्म 100% रिजेक्ट हो सकता है। तो कौन सी गलतियां आपके Form Reject हो जाएंगे और कौन सी ऐसी गलती से आपका Form Reject नहीं होगा। कुछ ऐसी गलतियां हैं जिसे Correction विंडो आप Correction कर पाओगे और कुछ ऐसी गलतियां से आप Correction विंडो में भी Correction नहीं कर पाओगे। तो इस वीडियो में आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। अगर आपने फॉर्म अप्लाई टाइम ये सारी गलतियां की हैं तो भैया आप Correction विंडो के से ठीक कर लेना, अगर नहीं कर पाओगे तो भैया बाद में Form Reject होने के चांसेस 100% रह जाएंगे। और इसके बारे में ए टू सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ फॉर्म को लेके। जिन बच्चों ने फॉर्म अप्लाई कर दिया है उनके लिए वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और जिन बच्चों ने फॉर्म अभी तक नहीं अप्लाई किया है उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो लोग ये वीडियो देखने के बाद फॉर्म में अप्लाई करने में कोई भी गलती नहीं करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं फॉर्म अप्लाई के टाइम कौन सी सी गलती है जिसमें हमारा फॉर्म 100% रिजेक्ट हो जाएगा। अगर आपने फॉर्म अप्लाई के टाइम डबल फॉर्म भर दिया है, एक फॉर्म भरा उस पर और एक फॉर्म भर दिया, तो क्या Form Reject हो जाएंगे? जी हाँ, 100% चांस है कि आपके एसएससी Form Reject कर देगा। नेक्स्ट ईयर बहुत सारे बच्चों का फॉर्म एसएससी ने ऐसे ही रिजेक्ट कर दिया था। उन्होंने क्या किया था, डबल फॉर्म भर दिया था मेरे भाई। एक फॉर्म भरा था तो भरा था, पता नहीं क्या जोश आता है आप लोग का, आप डबल फॉर्म अप्लाई कर देते हो कि भैया हम दो फॉर्म भर देंगे। आपको क्या लगता है दो फॉर्म भर दोगे तो क्या एक आदमी दो जगह से आकर नौकरी ले लेगा? ऐसा तो नहीं होगा ना, एक आदमी एक ही जगह से नौकरी लेगा ना। दो दो फॉर्म भर दिया उन्होंने। तो दो फॉर्म भरने से क्या होता है ना, एक्चुअली जो एसएससी का आपका जितना ही फॉर्म आपने भरा है, ये जो वेरीफाइड करता है, आपको क्या लगता है मैनुअली वेरीफाइड होता है, इंसान वेरीफाई करता है? नहीं मेरे दोस्त, इसे भैया कंप्यूटर वेरीफाई करता है, इंसान वेरीफाई नहीं करता है। कि कंप्यूटर वेरीफाई करता है। कंप्यूटर अगर पकड़ लिया आपने दो दो फॉर्म भरा है तो भैया Form Reject. अब बात करते हैं फॉर्म रिजेक्शन किन किन बच्चों का। देखिए डबल फॉर्म भरने से Form Reject हो जाते हैं। इसके बाद भैया कुछ ऐसे बच्चे हैं जो लोग बहुत ही चालाक हैं। अब चालाक बच्चे क्या करते हैं, कुछ बच्चे ऐसे स्टाइल में फोटो अपलोड करते हैं, कुछ बच्चे ऐसे स्टाइल में फोटो अपलोड करते हैं, कुछ भैया शाहरुख खान बन के फोटो अपलोड करते हैं, कुछ टोपी लगा लेते हैं। तो एसएससी कहता है कि आपको भैया नॉर्मल ऐसे खड़े रहना है और नॉर्मल फोटो अपलोड करना है। जिन बच्चों ने भी नॉर्मल फोटो अपलोड किया है उनका कोई दिक्कत नहीं है, बट जिन बच्चों ने स्टाइल मार के फोटो अपलोड किया है भैया बहुत ज्यादा चांसेस है कि आपने ऐसे फोटो अगर अपलोड किया है या ऐसे फोटो अपलोड किया है तो भैया आपके Form Reject हो सकता है। अगर नॉर्मली ऐसे Form Reject किया, बैकग्राउंड में कुछ भी है, लाल पीला हरा सवा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपका फॉर्म एक्सेप्ट होगा। कुछ बच्चे ऐसे भी नहीं कहा फॉर्म अप्लाई टाइम हमने सिग्नेचर नहीं किया है, भैया ऐसे ने मांगा ही नहीं, इसके कहीं भी नोटिफिकेशन में नहीं लिखा कि सिग्नेचर करना है फोटो के नीचे, कोई भी सिग्नेचर नहीं मांगा हुआ है, तो भैया आपको सिग्नेचर करने की कोई जरूरत ही नहीं है, नहीं किया है कोई दिक्कत नहीं है, एसएससी ने आपको एक्सेप्ट कर लेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब बहुत सारे बच्चों ने सिग्नेचर हमने उल्टा अपलोड कर दिया, भैया Form Reject होंगे। एसएससी ने साफ साफ कह दिया है सिग्नेचर अगर उल्टा अपलोड किया तो Form Reject हो जाएंगे, सिग्नेचर हमें उल्टा नहीं अपलोड करना था, तो इसको आप Correction विंडो में सही कर सकते हो। बात बाकी बहुत से बच्चों ने पोस्ट प्रेफरेंस भैया हमने अंडरस्टैंड भर दिया है, लेकिन पोस्ट प्रेफरेंस क्या Correction विंडो हम चेंज कर सकते हैं? जी हाँ, आप पोस्ट प्रेफरेंस Correction विंडो में चेंज कर सकते हो, इसे आपको चेंज करना भी चाहिए, नहीं करोगे तो बहुत सा दिक्कत हो जाएगा।
अब तो ये सबसे बड़ा चीज, ये माइग्रेंट का ऑप्शन में हमने यहाँ पे येस कर दिया है और नीचे वाले सेक्शन में नो कर दिया है, तो भैया क्या होगा? तो भैया अगली बार ऐसे ही मैं बताऊं, SSC GD का एग्जाम खत्म हुआ था, 1200 कैंडिडेट का अलग से भैया जो रिजेक्टेड लिस्ट निकाला गया था, ऐसे ही टाइप के बच्चों का निकाला गया था। इसमें ऐसे से ये आपसे पूछ रहा है जो आपके माइग्रेंट वाला ऑप्शन है कि आप बिहार के रहने वाले हो, अब भैया आसाम में जाके आप बस चुके हो, तो क्या आपने बिहार से माइग्रेंट किया है आसाम में? तो भैया आपको यहाँ पे अगर आपने येस कर दिया है तो सेकंड वाले में भी आपको येस करना चाहिए, क्योंकि आप वहाँ पे एससी एसटी ओबीसी का बेनिफिट उठाओगे कि नहीं आसाम का, तो आप यहाँ पे नो करोगे मतलब नहीं। इस टाइम बहुत सारे बच्चों का इश्यू हुआ था, तो अगर आपने पहला येस किया तो सेकंड आपको येस करना है, अगर पहला आपने नो किया है तो फिर भैया कोई दिक्कत नहीं, ये ऑटोमेटिक नो हो जाएंगे। तो ये माइग्रेंट वाले ऑप्शन में आपको समझना है माइग्रेंट का मतलब क्या होता है, ठीक है। बिहार का आदमी आसाम में पूरा बस जाता है, उसका घर बार सब कुछ लेके अपने बिहार से माइग्रेंट करके आसाम में गए, तो ये इसको कहते हैं माइग्रेंट। तो ये भैया आपको देख लेना है। और नाइन्टी परसेंट जो Form Reject होते हैं, फोटो, सिग्नेचर, डबल फॉर्म भरने के चलते, इसी में भैया आपके Form Reject होते हैं। बात बाकी दोस्तों, अगर मम्मी पापा का नाम गलत किया तो Form Reject नहीं होता। ये बहुत बड़ा मिथ है बच्चों का कि मम्मी पापा का नाम करने से Form Reject हो जाते हैं, बट मम्मी पापा का नाम गलती करने से एक चीज का प्रॉब्लम होता है, वो क्या, अभी तो आपका कुछ नहीं होगा, जाओगे आराम से एग्जाम दोगे और भैया आप फिजिकल बेस से पास कर लोगे दौड़ के, लेकिन जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे मुन्ना, वहीं पे आपको दिक्कत होगा। अगर अपने मम्मी पापा का नाम फॉर्म अप्लाई टाइम कुछ भी गलती किया है तो भैया आपका जो मेन दिक्कत होने वाला है वो आपका होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे। वहां पे जो आदमी बैठा होता है ना, वो देखता है कि आपने फॉर्म टाइम क्या दिया, अच्छा आपने मैट्रिक में आपका ये नाम है मम्मी का, आपके यहाँ फॉर्म टाइम ये दे दिया है, अब मुन्ना वहां पे हो जाएगा कांड। अब वो बत, अब वो बंदे के हाथ में रहेगा। अब क्या भरोसा वो आपका सनी गिरा होगा, आपको फेल करने के लिए ही साला वहां पे बैठा हुआ होगा, उस टाइम पे भैया वो आपको फेल कर देगा। इसीलिए अगर आपने फॉर्म टाइम मम्मी पापा किसी का भी नाम गलती किया है या मैट्रिक सर्टिफिकेट जगह प्लस टू सर्टिफिकेट का रोल नंबर डाल दिया तो फॉर्म तो रिजेक्ट नहीं होंगे, ये आप मत मित्र Form Reject हो जाएंगे, नहीं, ऐसे में Form Reject नहीं होता है, ऐसे फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा। लेकिन जब बाद में सब कुछ क्लियर कर लोगे तो बाद में आपको इसका चक्कर लगाना पड़ सकता है। उस टाइम पे भर्ती बोर्ड वालों के ऊपर रहेगा कि वो एक्सेप्ट करेंगे कि नहीं करेंगे। कुछ सेंटर में एक्सेप्ट कर लेते हैं, कुछ सेंटर में एक्सेप्ट नहीं करते हैं, तो वहां पे स्कीम हो जाता है, ठीक है। अब पोस्ट प्रेफरेंस टाइम अगर अभी आप चेंज नहीं करोगे इसको, जब Correction विंडो ओपन होगा तो बाद में इसको आप चेंज नहीं कर पाओगे। आप सोचोगे कि हम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन टाइम चेंज कर देंगे, ना मुन्ना ना, एसएससी बहुत चालाक है, उस टाइम पे आप कर भी दोगे ना, वो लोग बोल भी देंगे हमने चेंज कर दिया है, भैया कुछ नहीं होने वाला। वो भैया आपको वो जो आपने पहले पोस्ट में भरा उसी पोस्ट में आपको भैया मिलेगा, जो भी फोर्स आपको मिलना होगा, तो वो चीज आपका रहता है, तो वो चीज को थोड़ा सा ध्यान से रखना है। देन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कुछ चीज आपको बताना चाहता हूँ। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कि SSC GD की तैयारी कर रहे हैं पर उनका सिलेबस अभी तक कंप्लीट नहीं है और उन्हें मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस कुछ भी नहीं आता है। जिन बच्चों का सिलेबस कंप्लीट नहीं उन्हें कुछ भी नहीं आता, चक्षु पब्लिकेशन की बेस्ट गाइड बुक उन बच्चों के लिए आ चुकी है, जिसमें आपको मिलने वाले अट्ठाईस सौ प्लस बहुमूल्य क्वेश्चन पांच सौ में मिल जाएंगे। और ये दोस्तों जो बुक है पूरा दोस्तों प्रीवियस ईयर में जिस टाइप के क्वेश्चन आए थे उसी टाइप का पूरा गाइड बुक तैयार किया गया। मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस पूरा आपको गाइड कर देगा और ये आपके सिस्टम पूरी पूरी सहायता कर देगा। इन्हीं के साथ इनका एक प्रैक्टिस बुक आ जाता है, दोनों का सिस्टम पूरी पूरी सहायता कर देगा।
दोनों बुक का दोस्तों लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, दोस्तों आप ऑनलाइन परचेस कर सकते हो, ऑफलाइन परचेस कर सकते हो। ये आपके SSC GD के लिए बेस्ट गाइड बुक रहने वाली है चक्षु पब्लिकेशन की, और इसी के साथ प्रैक्टिस सेट भी आ जाता है, दोनों बार पूरी सहायता कर देगी। अब आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। अब दोस्तों अगर आपने गलती किया तो सब ठीक कर लेना। दूसरा सबसे बड़ा गलती, फॉर्म अप्लाई के टाइम बहुत सारे बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया है और उनको पता भी नहीं एक्चुअली कि हमने गलती कर दी। अब गलती क्या है, तो फॉर्म अप्लाई तो उन्होंने कर दिया है, फॉर्म अप्लाई करने उनका फॉर्म में इनकम्प्लीट दिखा रहा है। अब जिन बच्चों का इनकम्प्लीट दिखा रहा है वो देख रहे हैं, यूट्यूब पे सर्च कर रहे हैं, यूट्यूबर्स बोल रहे हैं कोई दिक्कत नहीं, Correction विंडो में सही हो जाएगा। अरे मुन्ना वहां पे कुछ नहीं करना है, इनकम्प्लीट दिखा रहा है, पेमेंट सेक्शन में जाओ, जहां डबल वेरिफिकेशन पेमेंट लिखा वहां पे क्लिक करो, सही हो जाएगा, पेमेंट स्लिप आपका निकल जाएगा, उसके बाद फिर प्रिंट मारना सही हो जाएगा। बहुत सारे बच्चों का मैंने सही किया भी, अक्सर मैंने हर वीडियो में बताया, ये भी एक बहुत बड़ा गलती है और इसे भी भैया ठीक करना बहुत ज्यादा जरूरी है। और sourav Mishra है ना ठीक करने के लिए, और कौन बताएगा आपको, आपका भाई है ना, टेंशन की कोई जरूरत नहीं। कुछ भी डाउट होगा, कुछ भी टेंशन होगा, हम हैं डाउट क्लियर करने के लिए आपके, हम हैं भैया, तो फिर क्या चीज का गम है, हम हैं, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। बात बाकी अगर आपने फोटो में कुछ गलती किया है या सिग्नेचर में कुछ गलती किया है तो भैया फिर दिक्कत हो सकती है, इसको आप ठीक कर लेना। बाद बाकी नाम बात तो मैंने बता दिया। अब कुछ बच्चे ऐसे जो कि ओबीसी है ही नहीं, बट उन्होंने भैया जनरल कैटेगरी से ओबीसी फॉर्म अप्लाई कर दिया। अब वो बोल रहे हैं भैया हमसे गलती हुई, इसे ठीक करना जा सकता है, तो ये ठीक करिए, कोई दिक्कत नहीं, Correction विंडो में ठीक हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए Correction विंडो ओपन होगा तो इसमें क्या क्या सही होने वाला है, तो इसमें सब कुछ सही हो जाएगा, मम्मी का नाम, पापा का नाम, कैटेगरी, सब कुछ जो आप चाहोगे सब कुछ Correction विंडो में सही हो जाएगा। तो आप Correction विंडो के टाइम में कुछ भी गलती है तो उसको ठीक कर लेना है, बाद में रिस्क नहीं लेना है। और फॉर्म रिजेक्शन मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि भैया ऐसा Form Reject नहीं होता है कि मम्मी पापा का नाम प्लस टू के सर्टिफिकेट में रोल नंबर वगैरह गलत भर दिया है, मैट्रिक गलत भर दिया, तो इसमें रिजेक्शन नहीं होता है। रिजेक्शन भैया सिर्फ उसी चीज में होता है, फोटो, सिग्नेचर, फोटो उल्टा भर दिया, फोटो स्टाइल में भर दिया है, नागिन नाच कर रहे हो फोटो में ऐसा ऐसे, तो भैया उस टाइम में फॉर्म भैया रिजेक्ट होते हैं, नहीं तो फॉर्म रिजेक्शन होने के कोई भी चांसेस नहीं है। और ये मेरा पर्सनल गारंटी है। बाद में लेकिन जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वहां पे रिस्क हो सकता है। अब बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं सर भैया डॉक्यूमेंट हमें कैसे बनाना है, क्या करना है। देखिए डॉक्यूमेंट बनाने का जो क्रूशियल डेट है वो है भैया आपके 31 दिसंबर तक। 31 दिसंबर से पहले पहले आपको भैया आपको डॉक्यूमेंट वगैरह सब कुछ बना लेना है, ये आपका क्रूशियल डेट है। इसके बाद बनाओगे तो भैया वो डिपार्टमेंट के ऊपर रहेगा, भर्ती बोर्ड वाले के ऊपर रहेगा कि वो एक्सेप्ट करेंगे कि नहीं करेंगे, है ठीक है। अभी तक उन्होंने एक्सेप्ट किया है, बट बाद में क्या रूल रेगुलेशन चेंज होते रहता है, तो कोई कोई ससुरा इस टाइप का आदमी आ जाता है ना, तो फिर वो सनक देता है, वरना नहीं तो क्रूशियल डेट के बाद कभी डॉक्यूमेंट एक्सेप्ट होता है। बहुत सारे बच्चों का हुआ भी है, बट कुछ कुछ साले सनकी होते हैं तो वहां पे वो लोग इशू कर देते हैं, बट कोई दिक्कत नहीं है, ये एक्सेप्ट हो जाता है। तो मैंने सारा डाउट क्लियर कर दिया है। और सबसे बड़ी चीज मैंने आपको ये बताई है कि सिग्नेचर, फोटो उल्टा पुल्टा अपलोड होने से, और भैया फोटो के नीचे आप बहुत सारे ये भी बच्चे पूछ रहे थे फोटो के नीचे हमने बहुत पुराना डेट डाल दिया, तो हो सकता है Form Reject हो, क्योंकि देखिए एक्चुअली मैनुअल ये इंसान तो चेक करता नहीं है, कंप्यूटर चेक होता है, और सॉफ्टवेयर ने अगर पकड़ लिया तो भाई भाई रिजेक्ट हो सकते हैं, और नहीं पकड़ा तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। तो उस चीज को भी आपको Correction विंडो के दिन ठीक करना है। Correction विंडो कब ओपन हो रहा है भैया, बहुत बच्चों को ये भी नहीं पता होगा Correction विंडो कब ओपन हो रहा है। तो चार तारीख से जिन बच्चों का भी गलती हुआ है, सिर्फ चार तारीख से आपको रेडी रहना है। चार से लेके भैया छह तारीख तक Correction विंडो ओपन होंगे, ठीक है। चार जनवरी से, एक्चुअली चार जनवरी से लेके दोस्तों आपके छह जनवरी तक Correction विंडो ओपन होंगे, और इसी दिन भैया आपको Correction कर लेना है। आपने कुछ भी गलती किया होगा चार जनवरी से लेके छह जनवरी के भीतर जब आपका Correction विंडो ओपन होगा तो इसको सही कर लेना है। और भाई सही अगर नहीं कुछ समझ में आया तो फिर भैया Sourav Mishra inform कमेंट कर लेना, मेरे को ईमेल वगैरह देना, मैं ही ठीक कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन हाँ, इस Correction विंडो में कुछ चार्जेस वगैरह लगेंगे तो क्या लगेंगे, जिस दिन Correction विंडो ओपन होगा मैं एक्चुअली वीडियो बना के पार्टिकुलर आपको समझा दूंगा। तो मैंने साइड आउट आपको क्लियर कर दी है। और कुछ और एनसीसी का भी, कुछ बच्चों के पास एनसीसी नहीं, उन्होंने एनसीसी भर दिया, भैया बाद में रिजेक्शन करना पड़ जाएगा आपको, भैया लोग रिजेक्ट कर देंगे। एनसीसी नहीं है, एनसीसी भरा है, रिजेक्शन है आपका। क्यों? क्योंकि जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, अभी कुछ नहीं होगा, अभी किसी को रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन टाइम में सब इशू होगा। मैट्रिक हो गए, पापा का नाम हो गया, मम्मी का नाम हो गया, अब प्लस टू में भैया प्लस टू का रोल नंबर हो जाएगा, टेंथ रोल नंबर, इस सब में किसी चीज में Form Reject नहीं होता। ये सब हवा मचाया हो कि Form Reject हो जाता है, नहीं होता है Form Reject, फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएंगे। लेकिन जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस टाइम आपको रिजेक्शन का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि उस टाइम पे जो भर्ती बोर्ड वाला वो मैच करेगा, नहीं मैट्रिक सर्टिफिकेट में और कुछ लिखा है, प्लस टू में और भगाएगा उस टाइम दूसरा, तो उस टाइम पे रिजेक्शन कर सकता है। अभी कुछ नहीं होगा, अभी खाली होगा फोटो पे, सिग्नेचर पे, डबल फॉर्म आपने भर दिया है, उस टाइम पे सिग्नेचर में भैया क्या है उल्टा सिग्नेचर अपलोड कर दिया है, इस टाइम पे इस कैटेगरी वगैरह में भैया रिजेक्शन होते हैं बहुत सारे बच्चों के अभी फिलहाल में जो Form Reject होते हैं। बात बाकी और किसी में Form Reject नहीं होता है, माँ बाप के नाम में गलती रिजेक्ट नहीं होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन टाइम में इशू होता है, इसीलिए लोग बोलते हैं अभी सब कुछ सही कर लेना। तो अगर कुछ भी गलती किया तो सही कर लेना, बाद में भैया दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। उस टाइम फिर क्यों केस लड़ोगे, उसका हाथ जोड़ोगे, सर भैया सर प्लीज कर दीजिए। जब हमें अभी गलती नहीं करेंगे उस टाइम पे क्यों किसी के भाई जाके किसी से हमें गिड़गिड़ाएंगे, कोई दिक्कत ही नहीं है। अभी हम लोग पूरा शान से अपना सारा डॉक्यूमेंट बना के सब रेडी रखेंगे। चलिए सर हमने सब कुछ रेडी कर लिया है, बताइए हम तो Sourav Mishra inform में सब्सक्राइबर है, हमसे थोड़ी गलती होगा, भैया ने हमें सब कुछ पहले से बता के रखा है कि ऐसे डॉक्यूमेंट वगैरह रेडी करना है, ऐसे करना है, तो मैं हूं ना, फिर फिक्र ही क्या है। बात जब Sourav Mishra inform चैनल आपके साथ, आपका भाई है, टेंशन नहीं कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। मैंने आपका सारा डाउट ऐसे क्लियर कर दिया। कुछ भी डाउट रह गया हो कमेंट सेक्शन में खाली कमेंट करो, मैं नेक्स्ट वीडियो उसी चीज के ऊपर लेके आऊंगा। देन दोस्तों अभी मैथ के कैसे मैथ को पढ़ना है एक्चुअली उसके ऊपर। देन दोस्तों जो मैंने आपको जीके जिसके इंपॉर्टेंट टॉपिक बनाया था उसका पार्ट टू वीडियो लेके आ रहा हूँ, क्योंकि अभी जो पहले आप बच्चों ने पढ़ा है अभी पार्ट टू में और थोड़ा पढ़ लेंगे, क्योंकि अब ज्यादा दिन बचा नहीं हुए। बस मैं आपको कुछ ऐसे चैप्टर बताऊंगा जिसको, और कुछ बच्चे बोल रहे थे मैथ में भैया अगर नंबर नहीं है तो क्या हमारा क्लियर नहीं होगा। मैं बता दूं कुछ ऐसे स्टेट हैं जो कि सिर्फ चार से लेके पांच या छह स्टेट हैं जहां कट ऑफ बहुत ज्यादा हाई जाता है एसएससी में। बाद बाकी और जितने भी स्टेट है ना सबके कट ऑफ सौ के नीचे ही रहते हैं।
वहां पे मैथ में कम नंबर भी आएगा तो सिलेक्शन हो जाएगा। मैं बताऊंगा ना कौन से स्टेट है जहां कम नंबर लाओगे तो सिलेक्शन हो जाएगा। मैथ में अगर मैं बताऊं ना 40 में से अगर आपने 5 नंबर भी रख लिया है तो बस काफी है। बाद में रीजनिंग, हिंदी और जीके को टारगेट करो ना, स्कोर बढ़ेगा, ससुरा सिलेक्शन होगा। मैं बताऊंगा ना कैसे लेना है, कौन से स्टेट बच्चों का होगा। बट पहले से बता दूं, यूपी, बिहार, राजस्थान, हरियाणा और भैया इस टाइप के जो स्टेट है, दिल्ली, इन स्टेटों का भैया बच्चों का नमस्ते आपका कटा बहुत हाई जाता है, 132 करीबन जाता है, तो इनके लिए नहीं है। बाद बाकी और जितने हैं, आसाम हो गया, मणिपुर हो गया, सिक्किम हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, कर्नाटका हो गया, तमिलनाडु हो गया, उन सारे बच्चों को मैं इस चीज बता सकता हूँ। आपको तो भैया मेहनत करना ही पड़ेगा, क्योंकि आप लोग कटा बहुत ज्यादा हाई जाते हैं, एक्सपेक्टेशन से भी थोड़े हाई चल जाते हैं, थोड़ा आप लोग लेवल वाले हो ना, इसीलिए। तो भैया कोई दिक्कत नहीं है। देखिए एक्चुअली जब हम मेहनत करने को तैयार होते हैं ना तो सिचुएशन अपने आप बनते हैं। अगर हम पहले से ही डर जाते कि नहीं हमसे तो नहीं हो पाएगा, मैथ बहुत हार्ड है, देखने से दिमाग चक्कर देता है, मैथ बोलेगा <laughs> ससुरा हम हार्ड हैं तो फिर हम और तुम्हें टेंशन देंगे। और जहां तुम मैथ से डरना छोड़ दोगे, बार बार परसेंटेज का प्रॉब्लम हो, रगड़ोगे घिसोगे, आज नहीं होगा तो फिर कभी नहीं होगा, हम करेंगे ससुरा, कोई करे चाहे ना करे। जब इस टाइप का जिद लेके पढ़ाई करोगे क्यों नहीं होगा सिलेक्शन, कौन रोक देगा सिलेक्शन। थोड़ा सा जिद लाओ अपने अंदर मेरे यार, पढ़ने की जिद, अपने आप से लड़ने की जिद, सिलेक्शन लेने की जिद कि एक पोस्ट हमारा रखा हुआ है भैया। पोस्ट प्रेफरेंस के टाइम जब भरते हो ना, तब एक मन में एटीट्यूड होना चाहिए कि भैया हमने अगर असम राइफल भरा है, बीएसएफ भरा है फर्स्ट प्रेफरेंस में, तो बीएसएफ में ही नौकरी लेके आएंगे। अगर दोस्तों सीआईएसएफ भरा तो सीआईएसएफ में ही नौकरी लेके आएंगे, आईटीबी भरा है तो आईटीबी में ही नौकरी लेके आएंगे। इस एटीट्यूड के साथ पढ़ाई करो। जब पोस्ट प्रेफरेंस में भर दिया है ना, तो इसी फोर्स में हमें बदल वर्दी चढ़ेगी और इसी फोर्स में हम भैया नौकरी लेंगे। जब 21, 22, 23 साल के बंदे ऐसे बंदूक लेके खड़े होते हैं ना, कहीं भी ऐसे ड्यूटी लगाओ, राइफल लेके खड़े होते हैं, तो उस टाइम का जो एटीट्यूड होता है अलग टाइप का होता है, चाहे एसएसएफ की वर्दी हो चाहे बीएसएफ की वर्दी हो, वो वर्दी के लिए पढ़ाई करना है, सिलेक्शन लेना है। फिजिकल की तैयारी तब करोगे ना जब एग्जाम क्वालिफाई करोगे, एग्जाम जब अच्छे नंबर से क्वालिफाई करोगे तब ना भैया आपका एटीट्यूड रहेगा। बाद में तो पछताओगे सौरभ भैया हमारा तो नंबर 50 है, हमारा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, फाइनल मेरिट बनेगा कि नहीं बनेगा, उस टाइम पे कुछ नहीं, बकलोल वाला गिरी हो जाएगा। इसीलिए अभी इस टाइम पे इतनी मेहनत कर देनी कि बाद में टेंशन नहीं हो। ऐसे घमंड से बैठोगे, फिजिकल निकाला, अब भैया बात है मेडिकल की, मेडिकल निकाला, कंफर्म नौकरी हुआ, किसी का बाप नहीं रोक पाएगा। वो एटीट्यूड के साथ तैयारी करनी है, ठीक है। तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, मेरे को तो पता है मेरी बात कभी खत्म ही नहीं होती और आप लोग से इतना प्यार करता हूँ ना कि मेरे को बोलते बोलते रहने का मन करता है, बट मजा आता है। तो मैं सारा डाउट क्लियर कर दिया, कमेंट्स में खाली कमेंट कर दो, कुछ भी डाउट हो आपका भाई आपको डाउट सब क्लियर कर देगा। तो जय हिंद, जय भारत, लव मेरे साहिब को, भारत माता की जय, वंदे मातरम।